नमस्कार इस वक्त हम मौझूद है मारवा इस्टीडियो में जहां पे सुलहवा ग्लोबल फिल्म फेस्टिवल का आयोजन हो चुका है ये लगतार तीन दिनों तक चलेगा इसमें सेमिनार, वक्सॉप, बुक रिलीज, म्यूजिकल एंड पैसंस होगा तो आइए हम लोगों से जानते हैं कि क्या उनका एकसाइटमेंट है इस फेस्टिवल को लेकर हलो, हलो, आप अपना नाम पताईए है मेरा नाम तुरशेता रहा है, फ्रॉम मास्टर इंप्लिक रिलेशन और इवेंस तो कैसा आपको लग रहा है ग्लोबल फिल्म फेस्टिवल का हिस्सा बनकर वैल, मुझे काफी अच्छा लग रहा है क्योंकि मेरा फर्स एक्स्परेंस औरी मेरा फर्स टाइम है तो काफी चीज़े देखने को मिल रहा है जैसा फिलिम्स अच्छा आप है इंटनैशनल इसे नियू लग रहा है कि यहां l इंटनैशनल डिरेक्टर की इंडिया की तरफ काफी Аच्छा है, उनकी रिलशन्स काफी अच्छा है तो आगे जाके कि अगर हम films बनाते हैं, contribute करते हैं, तो हमारे लिए वो beneficial रहेगा थे students, एक्सपोशर अच्छी है आपका नाम? जुई कुमारी कैसा लगा आपको सुलावा फिल्म फेस्टिबल में भाग लेकर? मैंने पहली बार इसमें परफॉर्म करा तो मुझे बहुत अच्छा लगा, audience बहुत interactive थी, sir ने भी बहुत तारीफ करी, तो बहुत जादा motivation फील हुई अच्छा, ये कथक डांस जो है, हमारे भारत में एक अहम हिस्सा इसका है, तो इसके बारे में क्या कहना चाहेंगी आप? हनजी, मैं मानती हूँ, कथक और कोई भी क्लासिकल दांस फॉर्म का बहुत महत्वपून हिस्सा है, इंडिया की कल्चर को आगे बढ़ाने में, और संस्कृती को आगे बढ़ाने में, इस चीज को इंटाक्ट रखने में, इंडी सोसाइटी, और सबसे बड़ी चीज जो को आज के यूथ तक पहुंचे कि अपनी घुरु ऊषपरमपरा अपने घुरु को बढ़ाने में, इस चीज सोस्ती हूं कि यह डांस फॉर्म में इस चीज को आगे बढ़ा रही है और इसके अलावे तो आगे बढ़ारी है, हमाही संस्किती आगे बढ़ी रही है, तो यह बहुत अच्छा लग रहा है आपको इस film festival का हिस्सा बनके बहुत अच्छा लग रहा है I am a volunteer student so मजा रहा है बहुत enjoy हो रहा है thank you तो आज हमारे साथ है mohit sir sir आपको कैसा लग रहा है इस festival में आगर बहुत ही अच्छा फील हो रहा है और सबसे अच्छी बात है कि फिल्म फेस्टिवल तो इससे पहले बहुत बार एंट की है मैंने बहुत सारे फिल्म फेस्टिवल में गया हूं पर यहां पर जो अलग चीज है वो यह है कि बच्चों में बहुती ज़्यादा सबसे अलग करते हैं और स्टुडेंट को भी अच्छ एक्सपोजर मिलता है इनसे इंट्रैक करने का इनसे समझने का जो की फ्यूचर में उनके लिए काफी फ्रूट फूट फूल इस फेस्ट में क्या आपको सबसे अलग लगा सबसे अलग यहीं लगा कि इसका लेवल आपके पास हर चीज के लिए हर तरह से आर्ट को सब्रेट करने के लिए कुछ नहीं पर हो रहा है तो और स्टुडेंट्स की ही की हुई है तो स्टुडेंट्स के लिए एक बहुत अच्छ एक्स्पोजर जो है उस इस इवेंट में 16th Global Film Festival ने प्रवाइट किया है सर आप आफ्ट के चात्र चत्राओ को क्या कहना चाहेंगे एफ्ट के स्टुडेंट्स को यह कहना चाहूंगा कि इस तरह कि आपोस्वेटीज का पूरा फाइदा उठाए और ऐसे इवेंट से पार्टिपेट करके अपने आपको एक बैटर फ्यूचर की तरफ लेके जाए थैंक यू सो मुच सर